हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में बात करते हैं my eleven circle application के बारे में। तो my eleven circle application से गाइस आप अकाउंट कैसे क्रिएट करें और अपनी टीम कैसे बनाएं और गाइस इसमें आप ऐड मनी कैसे करें और गाइस ऐसी छोटी छोटी जो रेफरल वाली बातें हैं तो गाइस उसको आप कैसे क्या इसमें कर सकते हो। तो मैं गाइस आज की इस वीडियो में फुल रिव्यू बताने वाला हूं कि आप कैसे इसमें जो अपना पूरा टूर्नामेंट इसमें सेटअप कर सकते हो। अगर गाइस आप My 11 circle में पैसे लगाते हो और इसके अपेक्षा आप एम पी एल में पैसे लगाओगे तो गाइस एम पी एल में आपको बोनस मिल जाता है, जो बोनस आपको किसी भी काम का नहीं रहता है। और इसमें गाइस आपकी रैंक थर्ड भी यानी कि थर्ड क्लास भी आती है, सबसे नीचे भी आती है आपकी रैंक, तो आपको इसमें रियल पैसा मिलता है और आपके जो कि एड वॉल वॉलेट में ऐड हो जाता है, जिसके बाद आप उसमें विड्रॉ लगा सकते हो। पर जब आपको एम पी एल में पैसा लगाते हो, एम पी एल में एक तो गाइस आपको एक करोड़ का यानी कि टीम कॉन्टेस्ट होता है, तो उसमें आपको कम पैसा मिलता है और पैसा मिलता है गाइस आपको यहाँ पे, यहाँ इसमें एम पी एल में आपको एक लाख मिलेगा, तो गाइस आपको यहाँ पे पाँच लाख रुपए मिलेंगे फर्स्ट रैंक पर। तो गाइस एम पी एल की अपेक्षा My 11 circle पर आपको ज़्यादा पैसा मिलता है। टीम क्रिएट करके अपनी खुद की टीम क्रिएट करने के बाद आपको इसमें ज़्यादा पैसा मिलता है, तो आप इसे सीधे पेटीएम विड्रॉ लगा सकते हो। तो अब My 11 circle guys सबसे मतलब अच्छा माना जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे थर्ड वाली रैंक पे यहाँ पे एक लाख रुपया आपको यहाँ पे मिलेगा प्राइस बैकअप। तो गाइस यहाँ पंजाब कोलकाता से यहाँ पे मैच है। तो गाइस देख सकते हो लीड बोर्ड में नौ घंटे बाद छियालीस सेकंड बाद यहाँ पे मैच स्टार्ट हो जाएगा। तो अपकमिंग वाली मैच को यहाँ पे बता देता है जो भी टूर्नामेंट होने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो थर्ड रैंक पर यहाँ पे एक लाख रुपए हैं और फिफ्थ वाली रैंक पर यहाँ पे पाँच लाख प्लस एक आईफोन भी इसमें दे रहा है। तो यहाँ पे नीचे की साइड में देख सकते हो यहाँ पे उन्नीस रुपये भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपकी यहाँ पे एम पी एल में रैंक आती है गाइस आपको बोनस मिलेगा और पच्चीस रुपये बोनस मिलेगा, जो कि आप किसी भी आपका काम नहीं आएगा। और इससे तो आप दोबारा भी खेल सकते हो और इसमें देख सकते हो पाँच हज़ार तक आप इसमें बॉन्ड कर सकते हो। और लीड बोर्ड में यहाँ पे आपको दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे रैंक वाइज रैंक दे सकते हो, यहाँ पे कितने लोगों ने यहाँ पे कितना सारा पैसा कमाया है। ऐसी बात नहीं है गाइस कि आप एम पी एल से पैसा नहीं कमा पाओगे, पर उसमें क्या है, जो भी आप उसमें टीम क्रिएट करते हो तो गाइस उसमें कम पैसे, आप जितने भी ज़्यादा पैसे लगाते हो तो आपको कम पैसा मिलता है वहाँ पे। तो My 11 circle पूरी क्रिएट टीम यानी कि टीम क्रिएट करके आप पैसा कमा सकते हो यहाँ से। और I M P L जो है, एम पी एल application, उसमें आप गेम खेल कर भी पैसा कमा सकते हो और वैसे भी पैसा कमा सकते हो उसमें टीम क्रिएट करने के बाद। पर यह पूरी टीम क्रिएट पर डिपेंड है, जिसके ब्रांड मतलब एडवर्टाइज देते हैं, सौरव गांगुली इसका एडवर्टाइज देते हैं।
और गाइस यहाँ काफ़ी अच्छी application है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने विकेट कीपर यहाँ पे और बैटमैन, ऑलराउंडर और बॉलर जो आपको यहाँ पे आपको क्रेडिट्स मिलते हैं, यहाँ पे सौ कॉइन मिलते हैं, तो उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसी के अनुसार यहाँ पे नौ कॉइन का एक खिलाड़ी है, कोई कोई साढ़े आठ का है, तो ऐसे आपको पूरा सिलेक्ट कर लेना है। और गाइस आपको यहाँ पे क्या इतना ज़्यादा हाई नहीं लेना है, एक आध दो थोड़ा पॉइंट आठ या नौ लेना है। दस लोगे तो गाइस आपके पास कॉइन ख़त्म हो जाएंगे और आप ग्यारह ग्यारहवें खिलाड़ी को सिलेक्ट नहीं कर पाओगे, तो आप दस खिलाड़ी तक ही आपका जो कि सीमित रहेगा गाइस। तो आपको ऐसे पॉइंट लेने और अच्छे खिलाड़ी लेने हैं कम पॉइंट में, तो आप देख लेना गाइस, आपको पता ही होगा। और यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद आपका यहाँ पे टीम नेक्स्ट हो जाएगी और अपना पेमेंट जितने का भी यहाँ पे टूर्नामेंट है उसको आप इसमें सेव कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो जब टीम क्रिएट हो जाती है तो उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्टन चुनना होता है और एक सिलेक्ट करना होता है वाइस कैप्टन। तो यहाँ पे आपको दुगने कॉइन मिलते हैं, आप पॉइंट मिलते हैं जितने रन बनाते हैं। और यहाँ पे ऐड स्वीट स्वीटेबल का मतलब होता है कि जो खिलाड़ी गाइस आपको लग रहा है नहीं खेलता है तो उसकी जगह पे अगर वो नहीं खेलेगा तो वो यहाँ पे चेंज भी हो जाएगा, तो आप देखते रहिए। और यहाँ पे देख सकते हो फोर्टी नाइन रुपी का यहाँ पे टूर्नामेंट आप इसमें ज्वाइन एंट्री कर सकते हो फोर्टी नाइन रुपी में। और गाइस आप जब एम पी एल में फोर्टी नाइन में करोगे तो आपको वहाँ पे रैंक आपकी अच्छी आएगी, तो वहाँ पे आपको कम पैसे मिलेंगे। पर इसमें गाइस आपको क्या है, My 11 circle में यहाँ पे आपको पैसे सही मिलेंगे और आपके तुरंत अकाउंट में यहाँ पे पहुँच जाते हैं टूर्नामेंट ख़त्म होने के बाद। तो यहाँ पे देख सकते हो पूरा का पूरा यहाँ पे आपको। और इसके साथ सबसे अच्छी बात तो यहाँ पे ये है कि आपको आईफोन 11 भी दिया जा रहा है गाइस। इसमें आईफोन का यहाँ पे देख सकते हो ऊपर की साइड में लोगो दिया जा रहा है। अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है तो आपको यहाँ पे आईफोन भी दिया जाता है, पाँच लाख रुपए और एक आईफोन, तो प्लस में आईफोन भी दिया हुआ है, तो आप दे सकते हो वैसे भी। और गाइस इसमें देख सकते हो मैंने यहाँ पे नीचे की ट्री, यहाँ पे टीम जो भी आप बनाते हो क्रिएट करते हो तो नीचे की साइड में यहाँ पे टीम आ जाती है, तो यहाँ पे टीम भी देख सकते हो आप। और आपने माई कंटेस्ट यानी कितने आपने कंटेस्ट खेले हैं, कितने ज्वाइन किए, तो आपके आ जाएंगे। यहाँ पे अभी मेरा यहाँ पे जीरो दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे ऐसी बात नहीं है। और नीचे क्रिएट न्यू टीम, और अब इस टीम को आप डुप्लीकेट यानी दोबारा से भी क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। तो क्रिएट भी आप एक और टीम भी बना सकते हो। और गाइस इसमें टूर्नामेंट बहुत कम रुपए से स्टार्ट है, ट्वेंटी फाइव रुपी। और आप इसमें नीचे भी और टूर्नामेंट दे सकते हो। और यहाँ पे क्रिकेट अपकमिंग जो भी आगे होने वाले मैच आज शाम को, तो इसमें पहले ही पता चल जाता है।
तो उसमें आप सिंपली इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो अब बात करते हैं रेफ़र की। तो यहाँ पे पर फ्रेंड आपको पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। पर फ्रेंड आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो यहाँ पे कॉपी लिंक करके आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे कॉपी कर सकते हो अपनी लिंक को। वहाँ से जो आपका कोई भी फ्रेंड डाउनलोड करता है तो गाइस आपको पाँच सौ रुपये यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो उसके बाद कहते हैं मेनू की, यहाँ पे देख सकते हो अकाउंट का यहाँ पे पूरा आपको डिटेल दी हुई है। विड्रॉ का यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आ तो आप विड्रॉ से यहाँ पे कोई भी रिलेटेड क्यूरी हो तो आप यहाँ पे दे सकते हो, कॉन्टैक्ट में दिया हुआ है। और यहाँ पे स्विच टू रमी, तो मेन्यू में आपको यहाँ पे अकाउंट का सेटअप तो सेटअप मिल रहा है और इसमें लॉग आउट का भी आपको ऑप्शन दिया हुआ है। अगर गाइस आपने किसी भी application को परमिशन दिया है और गाइस उसके पास आपका डाटा जो भी परमिशन दी हुई उसका डाटा है, अगर गाइस कोई भी application को आप उसमें से लॉग आउट करते हो तो आपका पूरी परमिशन फिनिश हो जाती है। जो भी उस आपका डाटा दिया हुआ है वो आपका पूरा समाप्त हो जाता है उस application से। तो इसका सबसे फ़ायदा यहाँ पे ये है। और प्राइस की बात करें तो ये दे सकते हैं यहाँ पे पचास रुपये, यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे जो आपने तीस रुपये का गेम खेला तो आपको यानी कि घाटे में आप जितनी भी कम रैम जाएगी तो गाइस वहाँ पे आपको दस रुपये या बीस रुपये घाटे में ही जाओगे, नहीं तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट ही होने वाला है। तो गाइस इसमें प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट ही होता है ज़्यादातर। मैंने भी यहाँ पे एक दो गेमों में मेगा कंटेस्ट में मैंने भाग लिया है तो मुझे भी यहाँ पे प्राइस अच्छी आई है, मेरी रैंक अच्छी बनी। रैंक के उस हिसाब से होता है गाइस इसमें। अगर गाइस आपकी अच्छी रैंक आई है तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा, अगर आपकी कम रैंक भी आई है तो जितना आपने पैसा लगाया तो उतना तो मिलेगा ही। और गाइस यहाँ से ऐड मनी कर सकते हो।
सो गाइस अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाना।